पूर्णिमा की रात ये काम करते ही सब ठीक होने लग जाएगा। नमस्कार मित्रों, स्वागत है siddhtotke channel पर आप सभी का एक बार फिर से। मित्रों, पूर्णिमा की रात यानी चंद्रमा आपका पूर्णता में होता है, यानी पूरी शक्ति के साथ वो चमक रहा होता है। भले ही सूर्य की ताकत या सूर्य के प्रभाव के कारण वह चमकता है, किंतु उसमें उस वक्त में पावर सबसे ज़्यादा होती है। मैं आपको बताऊं कि चंद्रमा जब पूरी ताकत से चमक रहा है और सूर्य की ऊर्जा के कारण ही चमक रहा है, तो जहाँ सूर्य पूरी ताकत से चमकते हैं तो सब कुछ जल जाएगा, सब कुछ नष्ट हो जाएगा। वहीं जब चंद्रमा पूरी ताकत से चमकते हैं तो सब में शीतलता आती है। मनोदशा, यदि आप बहुत अच्छे मन के मालिक हैं तो मनोदशा आपकी बहुत अच्छी हो जाएगी। वहीं पे जिनकी मनोदशा खराब है वो थोड़ा विचलन महसूस कर सकते हैं यदि चंद्रमा खराब स्थिति में चलता रह रहा हो तो। तो ऐसे में चंद्रमा के दिन उनको, यानी पूर्णिमा के दिन चंद्रमा के उपाय करें और निरंतर करने से बहुत ही शीघ्रता से उनके जीवन में परिवर्तन आने लगता है और जो खराब चंद्रमा की दशा झेल रहे होते हैं उससे मुक्ति मिलती है। माता के साथ यदि चंद्रमा के सामने कुछ समय बिताया जाए, पुत्र और माँ या बेटी और माँ बैठ करके थोड़ी देर, चंद्रमा जब निकला हो तब बैठ करके थोड़ी देर अपना गपशप करें, हल्की फुल्की बातें करें, जीवन से जुड़ी हल्की फुल्की बातें करें, तो उनके जीवन में परिवर्तन देखने को मिलता है और चंद्रमा पॉजिटिव होने लगते हैं। तो ये बात आई कि चंद्रमा की इस शक्ति का प्रयोग हम अपने जीवन में किन लक्ष्यों को पाने के लिए कर सकते हैं। मित्रों, चाहे आर्थिक तंगी से आप जूझ रहे हो या मानसिक विपत्ति हो कोई, या आर्थिक विपत्ति हो कोई, या प्रेम में कोई संवेदनशील मोड़ आ, आ चुका हो जिसमें कि बहुत समस्याएं देख रहे हैं आप, ऐसी कोई भी बात हो जहाँ पे आपकी मनोदशा प्रभावित हो रही हो, मनोदशा के कारण जीवन आपका प्रभावित हो रहा हो, मित्रों एक सरल सा प्रयोग है, इसे आप कर लीजिएगा। इसे करने पर आपके जीवन में निश्चित ही बदलाव आएगा। क्या करना है आपको? करना है थोड़ा सा कच्चा दूध लेना है, थोड़ी उसमें हल्दी डालनी है और थोड़ा सा मिश्री घोल देनी है। इसे घोलना है और घोलना कब है? जब चंद्रोदय हो जाता है, चंद्रमा जब आपको दिखने लगते हैं, तब ये सब सामग्री लेकर के आप बैठ जाइए खुले में, जहाँ पे चंद्रमा आपके ऊपर चंद्रमा की सीधी रोशनी पड़े, कोई फिल्टर नहीं, कोई बीच में रोक टोक नहीं, खुले आसमान के नीचे आप बैठ जाइए, आप पर चंद्रमा की सीधी रोशनी पड़े और फिर आप ये सब सामग्री लेकर बैठे और इसे आपस में मिलाना शुरू करें, घुमाना शुरू करें। ओम सोम सोमाय नमः, चंद्रमा का मंत्र मन ही मन जप करते रहे। करते हुए हाँ ध्यान रखिएगा, शुद्धता आवश्यक है यहाँ पर, तो शुद्ध स्थिति में ही ये करें। यदि स्थिति शुद्ध नहीं है तो उस स्थिति में आपको मंत्र नहीं बोलना, बाकी आप कार्य करिएगा, ठीक। आप मिला लीजिएगा, सब कुछ करिएगा, मंत्र ना बोलिएगा। करने के बाद आप इसका एक टीका अपनी रिंग फिंगर्स अपने माथे पर घोल लेने के बाद, बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना, एक चम्मच दूध लिया है, उसमें थोड़ी हल्दी डाली है, थोड़ी मिश्री घोली, इतना काफ़ी है। एक चम्मच से हद हुआ तो दो चम्मच बस, बहुत ज़्यादा नहीं, इसे वेस्ट नहीं करना है, ठीक। मिलाने के बाद एक थोड़ा सा तरल रहेगा, एकदम से गाढ़ा पेस्ट नहीं बना लेना है, एकदम से ढीला भी नहीं रखना इसे। तो इसे बनाने के बाद, घोलने के बाद रिंग फिंगर से अपने माथे पर एक टीका लगा देना। रिंग फिंगर से क्यों, सूर्य की उंगली से क्यों टीका लगा रहे हैं? शक्ति सूर्य की ही है, पिता माता सब आपके साथ, चंद्रमा आपके साथ, शुक्र आपके साथ और सूर्य आपके साथ, गुरु आपके साथ, सब चीज़ आपके साथ आ रही है। चंद्रमा की शक्ति के साथ साथ आपके अंदर भी तो शक्ति आनी चाहिए, तो उस शक्ति के लिए सब कुछ इकट्ठा किया जा रहा है। माथे पर टीका लगा देना आपने, और बाकी जो बचा हुआ है इसे यदि आप अर्थ में परेशानी देख रहे हैं तो अपनी आर्थिक स्थिति ठीक करने के लिए जहाँ धन रखते हैं वहाँ जाके बीज मंत्र है श्रीम, ये एक निशान बना सकते हैं श्रीम लिख करके। यदि आप प्रेम में समस्याएं देख रहे हैं तो अपने बेडरूम में जाइए, सिरहाने की तरफ, बेडरूम में सिरहाने की तरफ आप गम लिख दीजिए, गा लिखिए, ऊपर एक बिंदी लगा दीजिए। भगवान गणेश को प्रणाम करके उनसे प्रार्थना कर लेना कि प्रभु अब सब ठीक हो जाए। यदि जीवन में अन्य कोई भी समस्या चल रही है तो भी आपको यही प्रयोग करना है। गा लिखना है, ऊपर बिंदी लगा देनी है, भगवान गणेश को प्रणाम कर लेना है और उनसे मांग लेना है जो आपके मन में है कि ये मुझे चाहिए, ये आप हमें दिलाइए, और जो मेरे लिए अच्छा हो वही करिएगा, ये भी आप कहिए, क्योंकि कई बार आप कुछ गलत मांग लेते हो और वो पूरा नहीं होगा, ठीक, क्योंकि भगवान को पता है ना कि आपके लिए ठीक है या नहीं है, तो ऐसी स्थिति में वो पूरा नहीं होता। तो आपको लगता है कि उपाय काम नहीं करता। उपाय हमेशा काम करता है, उपाय में कोई कमी नहीं होती। काम हुआ या नहीं हुआ, आप सफल हुए या नहीं हुए, निर्भर करता है आपने मांगा क्या था, आपको मिलना क्या चाहिए था उसके ऊपर। तो आप ये प्रार्थना करेंगे, निश्चित ही आपके जीवन में बदलाव आ जाएगा। मित्रों, जो भी वीडियो देखे हैं अभी तक उनका बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए।